Hello friends, welcome back to our channel. तो हम लोग डिस्कस कर रहे थे यूथ पब्लिकेशन के रीजनिंग के बुक के लिए, और इसमें हम लोग देख रहे थे वीडियो एग्जाम्स के जो है रीजनिंग का पेपर, ठीक है। और इसमें अगर देखा जाए तो पाँच चैप्टर हो चुका है। आज का ये पाँचवा चैप्टर होगा, चार चैप्टर हो चुका है, पाँचवा चैप्टर हो रहा था और इसमें दो वीडियो आ चुके हैं। आज का ये तीसरा और लास्ट वीडियो होगा जिसमें हम जितने भी बचे हुए क्वेश्चन हैं उनको हम करने वाले हैं, ठीक है। इसके पहले इसमें चालीस क्वेश्चन हो चुके हैं। आज की इस वीडियो में इसमें जो टोटल अब लास्ट में बीस क्वेश्चन और बचे हैं उसको भी हम देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए भी तो सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा शेयर करें। और इसका अन्य जो वीडियो है वो आप यूट्यूब पेज पर जाइए, चैनल पेज पर, वहाँ पर आपको इसका सारा का सारा वीडियो मिल जाएगा। इसका Playlist बना दिया है तो आप लोग वहाँ से भी उसको देख सकते हैं, ठीक है। तो देखते हैं इकतालीस क्वेश्चन तक हो गया था, आप देखेंगे तो फोर्टी टू क्वेश्चन। और उसमें अगर देखें फोर्टी टू क्वेश्चन में तो दिया गया है कि दीपक अपने कार्यालय से निकला और पूर्व की ओर पाँच किलोमीटर चला, फिर बाईं ओर मुड़ गया तथा अपने घर तक पहुँचने के लिए बारह किलोमीटर चला। मदन जो कि उसी कार्यालय में काम करता है, अपने कार्यालय से निकला और पश्चिम की ओर पाँच किलोमीटर चला, फिर बाईं की ओर मुड़ गया और अपने घर तक पहुंचने के लिए बारह किलोमीटर चला। दीपक और मदन के घर के बीच की लघुत्तम दूरी कितनी है, ठीक है, यानी कि मिनिमम जो डिस्टेंस होगा उन दोनों घरों के बीच का वो हमें बताना है। तो पहले हम इसके सहायता से एक चित्र बनाएंगे और उस हिसाब से हम देखेंगे, ठीक है। तो अगर हम इसमें देखते हैं दीपक के बारे में पहले कहा गया दीपक अपने कार्यालय से निकला और पूर्व की ओर चला। मान लीजिए कार्यालय है ओ बिंदु पर और यहाँ से दीपक निकला पूर्व की ओर गया, पाँच किलोमीटर तो पहुँच गया ए बिंदु पर, यहाँ पर दीपक पहुँच गया। इसके बाद बोला कि बाईं ओर मुड़ गया, तो यहाँ पे देखिए अगर पूरब की दिशा में चेहरा होता है तो बाईं ओर जो हो जाएगा वो उत्तर की ओर हो जाएगा। तो उत्तर की ओर चला बारह किलोमीटर, तो बारह किलोमीटर चलकर दीपक पहुंच गया बी पॉइंट पर, और यहाँ पर जो कि दीपक का घर है क्वेश्चन के हिसाब से, ठीक है। अब इसके बाद मदन भी उसी कार्यालय में काम करता है, ओ बिंदु पर वो ओ बिंदु से वो भी चलता है और मदन पश्चिम की ओर चलता है, यानी कि पूरब की ओर दीपक गया था तो मदन इधर जाएगा पश्चिम की ओर और सी बिंदु पर पहुंचेगा। इसके बाद कह रहा है कि फिर अपनी बाईं ओर वो मुड़ गया, यानी कि ये अगर पश्चिम की ओर इसका चेहरा है तो इसका जो बायां होगा वो दक्षिण की ओर मुड़ेगा और बारह किलोमीटर चलेगा, यानी बारह किलोमीटर चलने के बाद वो डी बिंदु पर मदन पहुंच जाता है जो कि मदन का घर है। अब पूछा गया कि इन दोनों के बीच का शॉर्टेस्ट शॉर्टेस्ट जो डिस्टेंस है या फिर मिनिमम दूरी, लघुत्तम दूरी कितनी है, तो देखिए इसके घर का और उसके घर का सीधा जो रेखा मिला देंगे वही हमें बात बताना है, ज्ञात करना है, ठीक है। देखिए इसमें अगर हम बात करें तो देखिए इस पहले हम बात करते हैं त्रिभुज ए बी ओ में, ठीक है, ए ओ ए ए बी ओ में अगर देखें तो कोण जो ए है वो 90 डिग्री है और ओ ए का मान पाँच किलोमीटर, ए बी का मान पाँच बारह किलोमीटर पता है। तो यहाँ से हम पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे और इस तरीके से हमें बी ओ का मान पता चल जाएगा, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि पाँच का स्क्वायर प्लस बारह का स्क्वायर बराबर ये हो जाएगा बी ओ का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ से पाँच का स्क्वायर पच्चीस, बारह का स्क्वायर एक सौ चवालीस और एक सौ चवालीस और पच्चीस जोड़ेंगे तो एक सौ उनहत्तर आएगा और एक सौ उनहत्तर जो होता है ये तेरह का वर्ग होता है। तो इस तरीके से बी ओ का मान तेरह किलोमीटर आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद हमें इधर वाला दूरी अब देखते हैं तो जैसे ओ सी और डी में, तो ओ सी डी में हमें ओ सी का मान पाँच किलोमीटर पता है, सी का मान डी, सी डी का मान बारह किलोमीटर पता है। तो इस तरीके से यहाँ क्या हो जाएगा, कोण सी जो है वो नाइन्टी डिग्री बन रहा है, तो यहाँ पर भी हम पाइथागोरस प्रमेय लगा देंगे ओ सी डी में, ठीक है, ओ सी डी में। और यहाँ पे देखिए पाँच किलोमीटर पता है, बारह किलोमीटर, तो सेम उसी तरीके से लगेगा, पाँच पचास पच्चीस, बारह पर एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस और पच्चीस को जोड़ेंगे एक सौ उनहत्तर, और एक सौ उनहत्तर का जो वर्ग आएगा, वर्गमूल आएगा वो तेरह आएगा, तो ओ डी का मान भी तेरह ही निकल के आएगा। तो इस तरीके से टोटल अगर लंबाई हम देखेंगे तो तेरह ये तेरह ये दोनों जोड़ देंगे तो छब्बीस किलोमीटर इनके दोनों के बीच की दूरी हो जाएगी, ठीक है। तो आपका आंसर इसमें हो जाएगा छब्बीस किलोमीटर, जो किसी पार्ट में दिया गया है। अब इसमें लगा हुआ है वो भी देख सकते हैं, देखिए सेम उसी तरीके से लगाया गया है, पाँच स्क्वायर किया गया, फिर इसका वर्गमूल लिया गया और उसके बाद दूसरे में भी स्क्वायर करके वर्गमूल लिया गया, दोनों को जोड़ दिया गया है बाद में, और आ गया आ गया है आंसर छब्बीस किलोमीटर, ठीक है। तो इस टाइप का क्वेश्चन ऐसे लगाते हैं। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला प्रश्न, दीपक अपने घर से निकलता है, बारह किलोमीटर पूर्व की ओर चलता है, फिर बाएं मुड़ता है और अपने स्कूल तक पहुंचने के लिए पाँच किलोमीटर चलता है, ठीक है। उनकी बहन दीपिका भी उसी समय पर उसी घर में पिछली तरफ से बाहर निकलती है और बारह किलोमीटर पश्चिम की ओर चलती है, फिर बाएं मुड़ती है और अपने स्कूल तक पहुंचने के लिए पाँच किलोमीटर तक चलती है। दो स्कूलों के बीच की न्यूनतम दूरी सेम जैसे इसका पिछला क्वेश्चन था उसी तरीके से है, बस कुछ बदल गया है डाटा। और इसमें अगर देखा जाएगा तो सेम आंसर भी आना चाहिए, क्योंकि पाँच बारह इसमें, पाँच बारह इसमें है, तो सेम डाटा आएगा, छब्बीस किलोमीटर आना चाहिए, ठीक है। देखते हैं, देखिए सेम चित्र बन रहा है इसमें भी पिक्चर। अगर हम प्रारंभिक बिंदु ओ मानते हैं तो यहाँ से दीपक अपने घर से निकलता है, बारह किलोमीटर पूर्व जाता है, यानी कि इधर जाएगा, बी पॉइंट पर पहुंचेगा, फिर इसके बाद बाएं मुड़ जाता है, पाँच किलोमीटर चलता है तो ए पर पहुंच जाएगा और उसका स्कूल आ जाता है, ठीक है। सेम है इसके पीछे, यानी कि जस्ट अपोजिट, यानी कि पूरब का अपोजिट पश्चिम की ओर बारह किलोमीटर दीपिका जाती है और इसके बाद वो अपने बाएं मुड़कर पाँच किलोमीटर जाती है और अपने स्कूल पहुंच जाती है, तो पाँच किलोमीटर वो भी चलेगी। सेम इसको जब मिलाएंगे तो ये पाइथागोरस प्रमेय समकोण त्रिभुज बनेगा और यहाँ से हम सॉल्व करेंगे तो इसका मान तेरह, इसका मान तेरह आ जाएगा और दोनों को जोड़ेंगे तो छब्बीस किलोमीटर आंसर आ जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, forty four number question. Forty four number question पहले पढ़ लीजिए। क्वेश्चन दिया गया है, प्रत्येक सुबह शेखर अपने घर से निकलता है और सूरज की दिशा में इस प्रकार चलता है कि उसकी परछाई उसके पीछे बनती है, ठीक है, और वह अपने कार्यालय तक पहुंचने के लिए बारह किलोमीटर चलता है। शाम को सूर्यास्त के ठीक पहले वो अपने कार्यालय से निकलता है और फिर सूरज की दिशा में इस प्रकार चलता है कि उसकी परछाई ठीक उसके पीछे बनती है और वह नौ किलोमीटर चलता है और बाएं मुड़ता है और अपने जिम तक पहुंचने के लिए चार किलोमीटर चलता है। उसके जिम से और उसके घर के बीच की छोटी दूरी क्या होगी ये बताना है, ठीक है। देखिए इसको भी हम पहले पिक्चराइज करते हैं। अब इसमें अगर हम देखते हैं प्रारंभ में सूर्य की दिशा में अर्थात पूर्व की ओर जब चलेगा तो भी उसकी परछाई जो उसके जस्ट पीछे की ओर बनेगी, ठीक है। यहाँ तब ये इस तरीके से चलेगा तो इसकी इसकी परछाई कहाँ, इसके जस्ट पीछे की ओर बनेगी। यानी कि सूर्योदय के समय अगर निकलता है, सूर्य इधर निकला हुआ है, सूर्योदय हुआ है, तो इसमें प्रारंभिक बिंदु अगर ये है तो यहाँ से चलता है अपने कार्यालय तक पहुँचने के लिए बारह किलोमीटर, ठीक है। तो यहाँ से चले गए, यहाँ कार्यालय पहुँच गया, बारह किलोमीटर ये हो गया टोटल। इसके बाद वो कहता है कि शाम को जो है सूर्यास्त के ठीक पहले वो अपने कार्यालय से निकलता है और फिर सूरज की दिशा में इस प्रकार चलता है कि उसकी परछाई ठीक उसके पीछे बनती है। तो इधर सूर्योदय हुआ है तो इधर सूर्यास्त हुआ होगा, ठीक है। और इस तरीके से जब फिर अपोजिट दिशा में इधर चलेगा तब इसका जो है परछाई किधर बनेगा, इसके पीछे बनेगी। और यहाँ पर वो नौ किलोमीटर मात्र चलता है, यानी कि यहाँ से ऐसे चला, ये नौ किलोमीटर यहाँ पहुँच गया, ठीक है, सी पॉइंट पर पहुँच गया। इसके बाद जो है अपने जिम तक जहाँ पहुँचने के लिए चार किलोमीटर चलता है, यानी बाएँ मुड़कर, तो बाएँ मुड़ा मुड़ेगा इधर और चार किलोमीटर जाता है और जिम में पहुँच जाता है पॉइंट डी पर। अब उसके जिम और उसके घर की दूरी, तो घर उसके ए पॉइंट पर था, जिम उसके डी पॉइंट पर है, तो ये दूरी हमें ज्ञात करनी है। तो इसमें अगर देखते हैं त्रिभुज ए सी और डी में, तो कोण बनता है सी नब्बे डिग्री। यहाँ भी पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे, ए सी का स्क्वायर प्लस सी डी का स्क्वायर बराबर ए डी का स्क्वायर हो जाएगा। और यहाँ पर ए सी का स्क्वायर तीन है, यानी कि तीन का स्क्वायर प्लस सी डी का स्क्वायर नौ हो जाएगा, और सॉरी चार है तो चार, चार का स्क्वायर बराबर ए डी का स्क्वायर हो जाएगा। तीन का स्क्वायर नौ प्लस चार का स्क्वायर सोलह बराबर ए डी का स्क्वायर, सोलह नौ पच्चीस, पच्चीस बराबर ए डी का स्क्वायर, तो ए डी बराबर कितना हो जाएगा पाँच, ठीक है। पच्चीस का वर्गमूल कितना हो जाएगा पाँच, और यही पाँच इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पाँच इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि सी पार्ट में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो एक व्यक्ति अपने घर से निकलता है और पूर्व की ओर दस किलोमीटर चलता है। मान लीजिए यहाँ से कोई व्यक्ति चला, यहाँ से निकला और पूर्व की ओर दस किलोमीटर चलता है, फिर वो दाएं मुड़ता है, दाएं यानी कि पश्चिम साइड मुड़ गया और सॉरी दक्षिण साइड मुड़ गया, और वो पाँच किलोमीटर यहाँ से चला पाँच किलोमीटर, ठीक है। फिर वो एक सौ अस्सी डिग्री मुड़ जाता है, एक सौ अस्सी डिग्री मतलब जस्ट उसी जिस पर आया था उसी पर, और वो दस किलोमीटर चलता है, ठीक है।
यानी यहाँ पाँच ये चला, इसके बाद पाँच इधर चला, तो ये दस किलोमीटर हो गया। और फिर वो क्या है कि बाएँ मुड़ता है और दस किलोमीटर चलता है, तो इसका बाएँ इधर होगा और इधर दस किलोमीटर चलेगा तो यहाँ पहुँच जाएगा। इसके बाद पूछ रहा है कि वो अपने प्रारंभिक स्थान से कितना दूर है, तो प्रारंभिक स्थान ये है, पहुँचा यहाँ पर है, तो ये कितनी दूरी है, तो ये कितनी दूरी है, पाँच किलोमीटर दूरी हो जाएगी इसकी आंसर। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, पाँच किलोमीटर। <clears throat> ठीक है, इस तरीके से निकाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कथनों का एक समूह दिया गया है जिसमें दिया गया है कि ए पार्ट दिया गया है जिन्नी उत्तर की ओर, उत्तर दिशा की ओर मुंह करके खड़ी है, और बी है हेमंत और जिन्नी लंबो दिशाओं में मुंह करके खड़े हैं। ठीक है, अब इसमें हमें बताना क्या है, क्या हेमंत दक्षिण पूर्व की ओर मुंह करके खड़ा है। इस समस्या का समाधान करने के लिए निर्धारित कथनों में से किसका प्रयोग किया जाना चाहिए, यानी कि कथन ए बी का या फिर ए और बी <clears throat> अलग अलग दोनों का या फिर दोनों का एक साथ करना तय करना संभव नहीं, इस तरीके से बताना है। तो पहले हम इसको समझते हैं। प्रश्नानुसार इसमें कहा गया है कि जिनी उत्तर दिशा की ओर मुँह करके खड़ी है, तो मान लीजिए ये जिनी हो गई, उत्तर दिशा की ओर मुँह करके खड़ी है। ठीक है, फिर कह रहा है कि हेमंत और जिनी लंबवत दिशाओं में मुँह करके खड़ी, यानी कि हेमंत इधर है तो जो है हेमंत इधर है तो जिनी जो है इधर हो जाएगा, लंबवत हो जाएंगे, देख एक दूसरे के लंबवत है, नाइन्टी डिग्री का बना के खड़े हुए हैं। अब इसके बारे में अगर पूछ रहा है इसमें कि क्या हेमंत दक्षिण पूर्व की ओर मुँह करके खड़ा है, इस समस्या का समाधान करने के लिए निर्धारित कथनों में किसका प्रयोग किया जाना चाहिए। तो अगर हम इसमें देखते हैं तो इसमें कहीं से भी ये नहीं निकल पा रहा है कि हेमंत की दिशा जो है वह दक्षिण पूर्व करके है, क्योंकि हेमंत इसके लंबवत है, तो अगर जिनी उत्तर में है तो हेमंत या तो पूरब में होगा या तो पश्चिम में होगा। तो उत्तर ये जो क्वेश्चन में दिया गया दक्षिण पूर्व की ओर मुँह करके तो खड़ा है, तो ये कहीं नहीं से निकल पा रहा है। तो आपका आंसर इसमें जो होगा वो राइट आंसर डी पार्ट हो जाएगा, ए व बी दोनों के साथ तय करना संभव नहीं है। ठीक है, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, डी पार्ट राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। तो एक व्यक्ति ने प्रातः सूर्य की ओर चेहरा करके सड़क पर चलना शुरू किया। दो मील चलने के बाद वो अपनी बाईं ओर मुड़ता है, फिर दो मील बाद वो अपनी दाईं ओर मुड़ता है, और अब वो किस दिशा में और चल रहा है यह बताना है। तो मान लीजिए प्रारंभिक स्थान यह है, यहाँ से चलना प्रारंभ किया, दो मील चला, ठीक है, इसके बाद सूर्य की ओर चेहरा करके खड़ा तो सूर्य की ओर चला, यहाँ पर पहुँचा मान लीजिए, फिर वो दो मील चलने के बाद अपने बाईं ओर मुड़ता है तो बाईं ओर मुड़ जाता है, दो मील चला, फिर वो दो मील चलने के बाद अपने दाईं ओर मुड़ जाता है तो यहाँ से दाईं ओर मुड़ा दीजिए। तो अब जो है अगर देखते हैं तो दिशा आरेख से यह स्पष्ट है कि व्यक्ति अंत में पूर्व दिशा की ओर जा रहा था। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा, पूर्व हो जाएगा, इसका आंसर ए पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, लक्ष्मण अपने घर से पंद्रह किलोमीटर पश्चिम गया, फिर बाएं मुड़कर पच्चीस सॉरी बीस किलोमीटर गया, वो फिर पूरब की ओर मुड़ा और पच्चीस किलोमीटर गया, अंत में बाएं मुड़कर बीस किलोमीटर गया, वो अपने घर से कितनी दूरी पर था। तो इस तरीके से क्वेश्चन में अगर हम देखेंगे तो देखिए लक्ष्मण अपने घर से पंद्रह किलोमीटर पश्चिम में गया। मान लीजिए यहाँ पे खड़ा हुआ ये इसका घर है, अपने घर से पंद्रह किलोमीटर पश्चिम में जाके बी पर पहुँच गया और फिर बाएँ मुड़ा, बाएँ मुड़ने पर बीस किलोमीटर चला, यहाँ से बीस किलोमीटर चला, इसके बाद अंत में फिर बाएँ मुड़ा और पच्चीस किलोमीटर, अंत में बाएँ मुड़कर बीस किलोमीटर गया, ठीक है। तो अंत में सॉरी यहाँ पर है वो पूरब की ओर मुड़ा और पच्चीस किलोमीटर गया, ठीक है। तो पूरब की ओर इधर मुड़ेगा और पच्चीस किलोमीटर यहाँ चलेगा। फिर इसके बाद कह रहा है कि अंत में बाएं मुड़कर बीस किलोमीटर, तो अंत में बाएं मुड़कर बीस किलोमीटर चलकर ई पर पहुँच गया। अब वो अपने घर से कितनी दूरी पर था, तो घर इसका ए पॉइंट पर था, ई पर चल पहुँच गया है और ये टोटल दूरी पच्चीस किलोमीटर है, ठीक है। पच्चीस किलोमीटर ये टोटल दूरी है और ये इतनी दूरी पंद्रह किलोमीटर, तो पंद्रह इसमें से घटा देंगे तो कितना हो जाएगा, दस किलोमीटर। तो ये दूरी कितनी हो जाएगी, दस किलोमीटर आ जाएगी, जो कि बी पार्ट में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दिया गया है राहुल दो किलोमीटर पश्चिम की ओर चलता है और फिर वो उत्तर की तरफ मुड़ता है, ठीक है, और पाँच किलोमीटर चलता है। फिर वो पश्चिम की तरफ मुड़ता है, तीन किलोमीटर चलता है। इसके बाद वो उत्तर की तरफ मुड़ता है, सात किलोमीटर चलता है। अब वो प्रस्थान बिंदु से किस दिशा में है, तो मान लेते हैं दो किलोमीटर पश्चिम मान लेते हैं, यहाँ से चला राहुल दो किलोमीटर चला, ठीक है। इसके बाद फिर कह रहा है कि <clears throat> उत्तर की तरफ मुड़ता है और पाँच किलोमीटर, तो उत्तर की तरफ मुड़ के पाँच किलोमीटर चला। फिर कह रहा है कि पश्चिम की तरफ मुड़ता है तीन किलोमीटर, तो पश्चिम की तरफ मुड़ेगा तीन किलोमीटर चलेगा। इसके बाद कह रहा है कि वो उत्तर की तरफ मुड़ता है सात किलोमीटर चलता है, तो उत्तर की तरफ मुड़कर यहाँ पे पहुँच जाएगा सात किलोमीटर, ठीक है। अब कह रहा है प्रस्थान बिंदु से किस दिशा में है, तो यहाँ पे खड़ा हुआ है, यहाँ से चला है, तो यहाँ से अगर हम देखेंगे इस तरीके से ये, तो इस दिशा में होगा। अब इस दिशा में क्या करेंगे, ये तो ना तो उत्तर में है ना ही दक्षिण में है, ना ही उत्तर में है ना ही दक्षिण है, दक्षिण और उत्तर के बीच में है, तो ये दिशा हो जाएगी उत्तर और दक्षिण, ठीक है। कौन सी दिशा हो जाएगी, उत्तर दक्षिण, सॉरी ये पश्चिम है, तो ये दिशा हो जाएगी उत्तर पश्चिम। राइट आंसर आपका सी पार्ट इसमें सही हो जाएगा, उत्तर पश्चिम, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, हनीफ हनीफ तो इच्छा होती है, हनीफ को इच्छा होती है कि वो अपने दोस्त जोसेफ के घर का पता लगाए, जिसका घर उसके घर से 20 किलोमीटर पूरब की ओर है। हनीफ अपने घर से उत्तर की ओर 5 किलोमीटर चल पड़ता है और दाहिना मोड़ लेते हुए 11 किलोमीटर चलता है। फिर वो दाहिना मोड़ लेता है 9 किलोमीटर चलता है, फिर वो बायां मोड़ लेता है 9 किलोमीटर चलता है। उस जगह पर आकर वह जोसेफ को वो जोसेफ को जो है ढूंढने में मुश्किल में पड़ जाता है और रुक जाता है, ठीक है, मुश्किल में पड़ जाता है और रुक जाता है। वहाँ से कितनी दूरी और किस दिशा में हनीफ को चलना चाहिए ताकि जोसेफ का घर पता कर सके। देखिए इस तरीके से क्वेश्चन में क्या करेंगे, इसका भी हम ग्राफ बनाएंगे। सबसे पहले हम हनीफ को चलाएंगे जहाँ जहाँ चलता है। हनीफ अपने दोस्त जोसेफ के घर से पता लगाने के लिए, जिसका घर उसके घर से 20 किलोमीटर की दूरी पर है, ठीक है। <clears throat> तो अब कह रहा है कि हनीफ अपने घर से उत्तर की ओर पाँच किलोमीटर चलता है, तो मान लीजिए इसका घर यहाँ पर उत्तर की ओर पाँच किलोमीटर चला, यहाँ पहुँच गया। इसके बाद कह रहा है कि वो अपने घर से उत्तर की ओर पाँच किलोमीटर चल पड़ता है और दाहिना मोड़ लेते हुए ग्यारह किलोमीटर, तो यहाँ से दाहिना मोड़ लिया और ग्यारह किलोमीटर चल दिया, ठीक है। इसके बाद कहता है कि वो फिर दाहिना मोड़ लेता है नौ किलोमीटर चलता है, तो दाहिना मोड़ लेकर ये पाँच ये चला और फिर इसके बाद नौ चार और आगे जाएगा तो नौ किलोमीटर मान लीजिए यहाँ पर पहुँच गया। फिर कहता है वो बायां मोड़ लेता है और नौ किलोमीटर आगे चलता है, तो बायां मोड़ लेगा और नौ किलोमीटर इस तरीके से आगे जाएगा। अब कह रहा है उस जगह पर आकर वह जोसेफ को ढूंढने में मुश्किल में पड़ जाता है और रुक जाता है। वहाँ से वो कितनी दूरी और किस दिशा में हनीफ को चलना चाहिए ताकि वो जोसेफ का घर का पता लगा सके। तो अगर हम मान लेते हैं जोसेफ का घर यहाँ पर है, ठीक है, मान लेते हैं जोसेफ का घर यहाँ पर है और ऊपर कहा गया है कि उसका घर किसके घर के बीस किलोमीटर पूरब की ओर, तो इसका मान लीजिए हनीफ का इधर है तो बीस किलोमीटर इधर मान लीजिए कहीं जोसेफ का घर है, ठीक है, यहाँ पर। तो अब ये इतना चल चुला के यहाँ पे पहुँच गया इस तरीके से इस पॉइंट पे। तो अब यहाँ पे क्या होता है, जोसेफ के घर जाने के लिए हनीफ द्वारा चली गई दूरी कितनी होनी चाहिए, तो इतनी दूरी तो चल के आ गया, अब ये इतनी दूरी और चल ले बस ये जो है उसके घर पहुँच जाएगा। तो यहाँ पे क्या है, ये नौ है, ठीक है, ये पाँच है, ये टोटल नौ है, तो पाँच नौ में से पाँच घटाएंगे तो ये कितना, ये चार हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे चार किलोमीटर और चल ले बस जोसेफ के घर पहुँच जाएगा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ से मुड़ेगा बाईं ओर और चार किलोमीटर जाना चाहिए, तो आपका आंसर इसमें सी पार्ट हो जाएगा, बाईं ओर मुड़कर चार किलोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मेघना गाड़ी की ओर दस किलोमीटर, मेघना दक्षिण की ओर दस किलोमीटर गाड़ी चलाती है, फिर वो दाएं मुड़ती है, फिर छः किलोमीटर चलाती है, फिर वो बाएं मुड़ती है और सॉरी फिर दाएं मुड़ती है और दस किलोमीटर गाड़ी चलाकर रुक जाती है। वो अपनी शुरुआती जग, जगह से कितनी दूर पर है। मान लेते हैं प्रारंभिक बिंदु ये यहाँ से चलती है दक्षिण की ओर दस किलोमीटर चली, ठीक है, यहाँ से फिर वो दाएं मुड़ी, दाएं मुड़ने के बाद वो जाती है छः किलोमीटर। तो दाएं अगर सॉरी ये ये अगर हम यहाँ पर मान लेते हैं प्रारंभिक बिंदु, तो दस किलोमीटर चली और दाएं मुड़ेगी तो छः किलोमीटर जाएगी, तो यहाँ पे पहुँच जाएगी। फिर वो एक बार फिर दाएं मुड़ती है और दस किलोमीटर चलती है, यहाँ से मुड़ी दस किलोमीटर इधर चली, तो इस तरीके से यह इस पॉइंट पर पहुँच जाएगी। आप ये कह रहा है कि दस किलोमीटर गाड़ी चलाकर रुक जाते हो, अपनी शुरुआती जगह से कितनी दूरी पर है, तो मान लीजिए ये ए बिंदु है, ये बी बिंदु है, तो ये से चली बी पर पहुँच गई, तो आप कितनी दूर पर है, तो ये अगर देखा जाएगा तो इसको शॉर्टेस्ट डिस्टेंस इस तरीके से मिला देंगे तो नाइन्टी डिग्री हर जगह घूमा है, तो ये हो जाएगी अपनी शुरुआती, क्योंकि ई इसकी दूरी छः किलोमीटर तो ऊपर वाली भी छः हो जाएगी, तो आपका आंसर इसमें बी पार्ट हो जाएगा छः किलोमीटर, ठीक है, ए बी बराबर ओ सी आ बराबर छः किलोमीटर।
तो ये आपका आंसर इसमें बी पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीता एक बिंदु से चलना एक्स बिंदु से चलना शुरू करती है और पश्चिम की तरफ तीन मीटर जाती है, तीन मील जाती है। मान लीजिए एक्स बिंदु कोई है, यहाँ पर है, मान लीजिए एक्स बिंदु, ये एक्स बिंदु है, यहाँ से तीन मील जाती है पश्चिम की तरफ, पश्चिम इधर होगा, तीन मील चली। इसके बाद फिर दाहिने मुड़कर अपने दाहिने इधर मुड़ेगी, दो मील जाएगी, फिर दाहिने मुड़ती है और एक किलोमीटर चलती है, तो दाहिने मुड़कर एक किलोमीटर चली, ठीक है, एक मील या एक किलोमीटर, यहाँ पे मील में ही तो मील में ही तो देखिएगा वो अभी किस तरफ, वो अभी किस दिशा की तरफ है, तो यहाँ से चली इस तरफ एक किलोमीटर एक मील, ठीक है, तो ये देखिए इस तरफ जा रही है, यानी कि पूर्व दिशा की ओर है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, पूर्व हो जाएगा, आंसर आपका ए पार्ट पूर्व हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति 16 मीटर दक्षिण की ओर जाकर बाईं ओर मुड़ जाता है और 5 मीटर चलता है, इसके बाद वह उत्तर की ओर मुड़ जाता है और 7 मीटर चलता है, फिर वो दाईं ओर मुड़कर 12 मीटर चलता है। यदि वो बाईं मुड़कर नौ, बाईं ओर मुड़कर 9 मीटर चलता हो तो इस समय वो चलने वाले किस स्थान, उस स्थान से कितनी दूरी पर है। तो चलिए देखते हैं इसको। तो ये दिया गया एक व्यक्ति 16 मीटर दक्षिण की ओर जाकर बाईं ओर मुड़ जाता है, ठीक है, तो मान लीजिए यहाँ से चलता है बाईं ओर दक्षिण की ओर जाया गया 16 मीटर, इसके बाद वो बाईं ओर मुड़ जाता है तो बाईं ओर इधर हो जाएगा और 5 मीटर चलता है, यहाँ से 5 मीटर चलता है। इसके बाद वो उत्तर की ओर मुड़ता है 7 मीटर चलता है, तो यहाँ से चला यह 7 मीटर हो गया। फिर ये कह रहा है कि अपने दाईं ओर मुड़ता है और 12 मीटर चलता है, तो यहाँ से दाईं ओर मुड़ेगा और 12 मीटर जाएगा, इस तरीके से यहाँ पर पहुँच गया। फिर कहता है कि यदि वो अपने बाईं ओर मुड़कर 9 किलोमीटर चलता है, यानी कि 9 मीटर चलता है, यानी कि यहाँ पर पहुँच जाएगा, ये 9 मीटर हो जाएगा, ठीक है, तो 9 हो गया, 9 मीटर चलता है। इसके बाद कहा गया है कि यहाँ पर तो इस समय वो अपने चलने वाले स्थान से कितनी दूरी पर, तो यहाँ पर पहुँच गया, यहाँ से चला था, तो ये दूरी हमें बेसिकली बताना है। तो इस दूरी की अगर हम बात करें तो कितना हो जाएगा, तो ये देखिए अगर हम इसको मिलाते हैं तो ये कितना है, ये 5 है, ये 12 दिया गया है, तो 12 और 5 कितना हो जाएगा, ये टोटल 17 मीटर की दूरी पर खड़ा है। तो आपका आंसर इसमें हो जाएगा 17 मीटर, जो कि ऑप्शन देखते हैं किस ऑप्शन में 17 मीटर दिया गया है, तो बी ऑप्शन में 17 मीटर दिया गया है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को ऐसे लगाते हैं। अगला प्रश्न है, राकेश दक्षिण की तरफ 25 मीटर चलता है, उसके बाद उसने बाईं ओर मुड़कर 20 मीटर चला, फिर पुनः बाईं ओर मुड़कर 25 मीटर चला, अंत में वो दाईं ओर मुड़कर 15 मीटर चला। वो प्रारंभिक बिंदु से किस दिशा में है यह बताना है, सिर्फ दिशा बताना है इसमें। तो दक्षिण की तरफ 25 मीटर चला दिया, यहाँ से मान लीजिए ए पॉइंट से चलता है 25 मीटर, तो यहाँ पर पहुँच गया बी पॉइंट पर। अब कह रहा है कि उसके बाद उसने बाईं ओर मुड़ा और 20 मीटर चला, यहाँ पर मुड़कर 20 मीटर पर चलकर यह जो है सी पॉइंट पर पहुँच गया। पुनः बाईं ओर मुड़कर 25 मीटर चला, 25 मीटर चलकर यहाँ पर पहुँच गया डी पॉइंट पर मान लीजिए। अंत में वो दाईं ओर मुड़कर 15 मीटर चला, तो दाईं ओर मुड़ता है और 15 मीटर जाता है, तो 15 मीटर इधर चलकर पहुँच गया ई पॉइंट पर। अब कह रहा है कि वो प्रारंभिक बिंदु से किस दिशा में, तो देखिए प्रारंभिक बिंदु ए पॉइंट था, यहाँ से देखिए किस दिशा में, तो यहाँ से और है यहाँ पर, तो यहाँ पे कहाँ कौन सा दिशा ये पूरब दिशा में हो जाएगा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ए पार्ट इसका राइट हो जाएगा, पूरब दिशा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कविता पूर्व में दस फीट ए से बी की ओर चलती है, फिर वो दाहिनी ओर मुड़ती है, फिर तीन फीट चलती है, फिर वो दाहिनी ओर मुड़ती है, फिर चौदह फीट चलती है। अब वो ए से कितनी दूर है? तो देखिए इसमें अगर हम देखते हैं तो क्या लिखा है, पूर्व में दस फीट ए से बी की ओर चलती है, ठीक है, पूर्व में दस फीट चलती है ए से बी की ओर। तो मान लीजिए ए यहाँ पर है, बी यहाँ पर है, तो ए से बी की ओर दस फीट चलती है, फिर वो दाहिनी ओर मुड़ती है, ठीक है, ए से बी की ओर गई और दाहिनी ओर मुड़ी तो अपना दाहिना मुड़ा तो तीन फीट चली इधर, ठीक है, तीन फीट इधर चला। इसके बाद कह रही है कि वो दाहिनी ओर फिर मुड़ती है और चौदह फीट जाती है, तो यहाँ से दाहिनी ओर मुड़ेगी तो दस तो ये चलेगी इसके बराबर और चार इधर और आएगी, तो ये मान लीजिए चौदह हो गया यहाँ तक, ठीक है, चौदह मीटर गई, चौदह फीट चलती। अब वो ऐसे कितनी दूर है, तो ए यहाँ पर है और बी यहाँ, मान लीजिए वो पॉइंट यहाँ पर है, तो ये दूरी हमें बताना है। तो ये दूरी कितना होगा, ये तीन है, ठीक है, ये टोटल दूरी की बात करेंगे तो ये चौदह है और ये ये दूरी की बात करें दस है, तो ये दूरी चार हो जाएगी, तो ये तीन है, ये चार है, तो ये दूरी हमें पता हो चाहिए, ठीक है, ए बी और सी। अब ए बी का मान हमें पता हो जाएगा क्योंकि ए सी का मान तीन है, बी सी का मान चार है, तो तीन त्रिक का नौ यहाँ पे पाइथागोरस लगा देंगे, प्लस चार चौक सोलह, नौ पच्चीस, पच्चीस का वर्गमूल लेंगे तो पाँच, तो यहाँ पे ए बी का मान पाँच किलोमीटर हो जाएगा। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा, पाँच फीट, राइट आंसर इसका डी पार्ट हो जाएगा पाँच फीट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नितिन का मुंह जो है पूर्व की ओर है, वो घड़ी की सुइयों की दिशा में 120 डिग्री घूम जाता है, इसके बाद वो घड़ी की सुइयों के विपरीत दिशा में एक सौ पैंसठ डिग्री घूम जाता है, अब उसका मुंह किस दिशा में है? <clears throat> तो देखिए अगर हम इसके आंसर की बात करते हैं तो ये पार्ट हो जाएगा, लेकिन देखते हैं कैसे। <clears throat> घड़ी की सुई की दिशा में प्लस 120 डिग्री जाता है और घड़ी की सुई के विपरीत दिशा में तो उसको माइनस से डिनोट करेंगे एक सौ पैंसठ डिग्री मुड़ता है। तो कुल परिवर्तन कितना करता है, तो 120 माइनस एक सौ पैंसठ तो माइनस फोर्टी फाइव डिग्री, यानी कि घड़ी के विपरीत 45 डिग्री मुड़ता है। टोटल हम इस तरीके से निकाल लेंगे, ठीक है। तो पूर्व दिशा में मुँह करके खड़ा हुआ है तो उसको हम 45 डिग्री घुमा देंगे, तो 45 डिग्री घुमा देंगे तो किधर पहुंच जाएगा, 45 डिग्री अगर हम घुमाएंगे तो ये पूर्व दिशा की उधर हो तो 45 इधर हो जाएगा, उत्तर और पूर्व की ओर मुँह करके हो जाएगा। तो आंसर आपका इसमें क्या हो जाएगा, उत्तर पूर्व, जो कि ए पार्ट में दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रवि आठ मीटर उत्तर पूर्व और छः मीटर दक्षिण पूर्व में चला, अब उसकी प्रारंभिक स्थान अंतिम स्थान के बीच कितनी दूरी है, ठीक है। तो देखिए अब अगर इसमें सोल्यूशन देखते हैं तो उत्तर पूर्व जाता है, दक्षिण पूर्व और उत्तर पूर्व दो दो दिशाओं में जाता है। तो मान लेते हैं, देखिए पहले तो देखते हैं रवि आठ मीटर उत्तर पूर्व उत्तर पूर्व की ओर चला, तो देखिए ये हो गया पूरब, ये हो गया उत्तर, तो उत्तर पूर्व की ओर आठ मीटर चला, इस तरीके से यहाँ पहुँचा, तथा छः मीटर दक्षिण पूर्व में चला। अब यहाँ से दक्षिण पूर्व, तो दक्षिण तो ये हो गया, पूर्व ये हो गया, तो छः मीटर इधर चला, ठीक है, इस तरीके से छः मीटर चला, यहाँ पर पहुँच गया।
अब कह रहा है कि उसका प्रारंभिक स्थान और अंतिम स्थान के बीच की दूरी, तो मतलब कि ये दूरी हमें पूछा पूछ रहा है, यानी कि हम इसको पॉइंट डिनोट कर ए बी और सी, तो हमें ए सी पता करना है कि कितना होगा। तो ये 90 डिग्री हो जाएगा, बी का मान कितना 90 डिग्री, तो यहाँ से भी पाइथागोरस लगाएंगे तो आठ का स्क्वायर चौंसठ, छः का स्क्वायर छत्तीस, इन दोनों को जोड़ेंगे तो सौ आएगा और सौ का वर्गमूल लेंगे तो दस आएगा। तो आपका ए सी का मान दस मीटर हो जाएगा, जो कि ये पार्ट में दिया गया, यही हमें निकालना था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक व्यक्ति का मुंह उत्तर की ओर है और वो घड़ी की सुइयों की दिशा में 45 डिग्री घूमता है, इसके बाद वो घड़ी की सुइयों की विपरीत दिशा में 90 डिग्री घूमता है, अब उसका मुंह किस दिशा में है? ठीक है, ठीक, तो ऊपर जैसे ऊपर वाला था उसी तरीके से दो डिग्री का मान अगर दिया होता है तो उसको हम एक में पहले कन्वर्ट करते हैं, प्लस पैंतालीस डिग्री घड़ी की सुई की दिशा में और माइनस नब्बे डिग्री घड़ी की विपरीत दिशा में, अतः परिणामी अंश क्या हो जाएगा, प्लस पैंतालीस माइनस नब्बे, इनको अगर हम जोड़ते हैं तो माइनस पैंतालीस डिग्री होगा, जो कि घड़ी की विपरीत की दिशा में, और घड़ी की विपरीत की दिशा में यानी कि उत्तर पश्चिम दिशा में ये खड़ा होगा। तो आपका आंसर इसमें जो होगा वो क्या हो जाएगा, उत्तर पश्चिम दिशा, जो कि बी पार्ट में दिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक कमरे में दरवाजे पर खड़े हुए एक पुलिसमैन ने अपने सामने वाली दीवार पर एक घड़ी लगा दी लगा देखी, जिसमें आ, आ, अपनी दाईं ओर वाली दीवार के साथ एक सोफ़ा सेट पड़ा देखा तथा सोफ़ा के सामने वाली दीवार के साथ एक टीवी सेट पड़ा देखा। उसने डूबती हुई डूबती हुई सूर्य की किरणें घड़ी पर पड़ती हुई देखी, सोफ़ा किस दीवार के साथ पड़ा था ये बताना है। तो देखिए इसमें अगर थ्योरी देखते हैं तो चूँकि सूर्यास्त पश्चिम दिशा में होता है, ठीक है, पश्चिम दिशा में होता है, अतः स्पष्ट है कि सूर्यास्त घड़ी में तब दिखेगा जब घड़ी के पूर्व की घड़ी जो है पूर्व की दीवार पर लगी होगी। ठीक है, यानी कि अगर पश्चिम ये है तो पूरब ये है, तो घड़ी मान लीजिए यहाँ पर लगा होगा, तभी जो है इसके ऊपर ये सूर्य इसकी रोशनी पड़ेगी घड़ी पर, और वह व्यक्ति घड़ी के सामने खड़ा है इसलिए उसका मुख जो है पूरब दिशा की ओर होगा, सोफा उसके दाहिने हाथ है अतः सोफा जो है दक्षिण दीवार के साथ लगा होगा। ठीक है, तो इस तरीके से इसमें आंसर क्या हो जाएगा, दक्षिण दिशा। लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, सबसे पहले अहमद अपने स्थान से उत्तर की ओर 20 मीटर जाता है। ठीक है, तो मान लीजिए यहाँ से ये 20 मीटर चला, इधर पहुँच गया। ठीक है, इसके बाद ए पॉइंट से चला बी पर पहुँच गया। अब कह रहा है कि वो अपनी दाईं ओर मुड़ता है, पंद्रह मीटर चलता है, यहाँ से दाईं मुड़कर पंद्रह मीटर चलकर सी पर पहुँचता है, पुनः वो दाईं ओर मुड़ता है और बीस मीटर चलता है, तो यहाँ से दाईं ओर मुड़कर बीस और चलता है तो डी पर पहुँच गया। अब कह रहा है तुरंत बाईं ओर मुड़कर वो पच्चीस मीटर जो है चलता है, तो यहाँ से बाईं ओर मुड़ेगा पच्चीस मीटर चलेगा। अब अहमद अपने चलने के स्थान से कितनी दूर है, तो पच्चीस मीटर ये यहाँ पर चला, यहाँ पर पहुँच गया मान लीजिए ई पर। तो हमें इन्हें बताना है कि ए से ई की दूरी कितनी है। तो ए से ई की दूरी की अगर हम ज्ञात करेंगे तो टोटल अगर हम बात करते हैं तो देखिए डी ई का मान 25 है, हमें निकालना ए डी का मान, तो ए डी का मान कितना होगा, ए डी बराबर बी सी के तो पंद्रह हो जाएगा, तो टोटल दूरी कितना हो जाएगा पच्चीस प्लस पंद्रह, पच्चीस पंद्रह कितना होता है, पच्चीस पंद्रह चालीस होता है, तो चालीस मीटर की दूरी पर खड़ा है, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा वो सी पार्ट सही हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से इसमें लगाया गया, देखिए लगा के इसका आंसर आया चालीस मीटर।
तो ये था ओवरऑल वीडियो जिसको हम लोगों ने डिस्कशन किया। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए तक आया है, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें फटाफट, ठीक है। साथ में अपने दोस्तों में शेयर करना मत भूलिएगा वीडियो को। तो ये चैप्टर होता है एंड चैप्टर नंबर फाइव जो कि डायरेक्शन से संबंधित था। अगला जो चैप्टर होगा बहुत ही इंटरेस्टिंग है, ठीक है, ब्लड रिलेशन से संबंधित है, जिसमें क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, तो उसको देखना मत भूलिए और चैनल से जुड़े रहिएगा, तभी इसका फ़ायदा जो भरपूर तरीके से मिल पाएगा। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं इसके नेक्स्ट चैप्टर में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू, नमस्कार।